नमस्कार दोस्तों, आपके अपने लोकप्रिय चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यह वीडियो यानी कि Rajasthan patwar भर्ती 2021 की Cut_off को लेकर बिल्कुल खास रहने वाली है। जिन भी कैंडिडेट्स ने यानी कि rajasthan patwar भर्ती 2021 का ये जो एग्ज़ाम दिया है तो दोस्तों उनके लिए यह वीडियो बिल्कुल खास रहने वाली है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पटवार भर्ती 2021 की Cut_off के बारे में अवगत कराएंगे कि दोस्तों कहां-कहां पर यानी कि किस तरह से इसकी Cut_off जाने की अभी फ़िलहाल संभावनाएं बनी हुई हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लगभग 4 लाख कैंडिडेट्स के यहां पर सर्वे के बाद हमको यह यानी कि जानकारी प्राप्त हुई है। दोस्तों, किस तरह की अब की बार आपको Cut_off देखने को मिल सकती है। दोस्तों, यहाँ पर अगर बात करते हैं तो जनरल और दोस्तों इसके बाद E W S, O B C, M B C, S C और एस टी सभी कैटेगरी के बारे में हम आपको अवगत कराएंगे कि दोस्तों किन किन कैटेगरी की किस तरह से संभव यानी कि किस तरह से Cut_off जाने की संभावनाएं बनी हुई हैं। दोस्तों, अगर बात करते हैं यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों ही तरह के कैंडिडेट्स के बारे में हम आपको बताएंगे कि अब की बार Cut_off किस तरह से रहेगी। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको फिक्स लगभग बताएंगे कि इतनी ही Cut_off अब की बार जाने की संभावना है। पेपर के लेवल को देखते हुए दोस्तों यहाँ पर जो पेपर का लेवल है वो बच्चों का कहना है कि यानी कि मॉडरेट टू टफ की तरफ कुछ क्वेश्चन थे और दोस्तों कुछ क्वेश्चनों की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर 50% क्वेश्चन इजी टू मॉडरेट की तरफ बताए जा रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर कुछ लोगों का कहना है कि अब की बार जो Cut_off है यानी कि जनरल की वो दोस्तों यहाँ पर 240 प्लस नंबर बता रहे हैं। इनके बारे में भी हम आपको बताएंगे कि इनका कहाँ तक इनका कथन सत्य है। और कुछ दोस्तों यहाँ पर लोगों का कहना है कि जनरल की जो Cut_off है यानी कि वो 200 प्लस रहने वाली है। तो दोस्तों इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे कि इन लोगों का कहाँ तक कहना सत्य है। दोस्तों अगर आपको भी पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ वीडियो को ला-, लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक आप हमारे इस चैनल पर बने रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जनरल कैटेगरी की। तो दोस्तों जनरल कैटेगरी की अगर हम Cut_off की यहाँ पर बात करें तो दोस्तों आपके अगर यानी कि 110 क्वेश्चन के आसपास बिल्कुल सही क्वेश्चन बैठ रहे हैं, या दोस्तों आपको यहाँ पर बात करते हैं 220 नंबर यदि आपके आ रहे हैं तो दोस्तों जनरल कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप अपने आप को एक सेफ जोन में मान सकते हैं। दोस्तों अब की बार ये जो Cut_off है यानी कि ये जिसके 110 क्वेश्चन राइट हैं या इस-, इससे जिसके अधिक हैं तो दोस्तों अब की बार उनको बिल्कुल सुरक्षित माना जा सकता है। दोस्तों अगर इसके बाद यहाँ पर यानी कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की Cut_off कुछ इस प्रकार से रहेगी। यदि दोस्तों आप यानी कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में हो तो दोस्तों आप अपने आप को यानी कि दोस्तों आपके अगर 105 क्वेश्चन के आसपास अगर राइट बैठ रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। यानी कि अब की बार ई डब्ल्यू एस की जो Cut_off है वो दोस्तों यहाँ पर आपके 105 क्वेश्चन यानी कि 210 नंबर अगर आपके बैठ रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अब हम बात करते हैं यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी की।
इसके बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर बात करते हैं यानी कि ओबीसी कैटेगरी की। तो दोस्तों ओबीसी कैटेगरी में भी अगर दोस्तों आपके 105 क्वेश्चन के आसपास बन रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आप को एक सेफ जोन में मान सकते हैं। यानी कि दोस्तों ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो दोस्तों आपके 103 से और दोस्तों यहाँ पर 105 तक के लगभग आपको Cut_off देखने को मिलेगी। यानी कि दोस्तों आपके 210 के आसपास या दोस्तों आपको 205 से 210 के आसपास भी अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आप को ओबीसी कैटेगरी में एक सेफ जोन में मान सकते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर बात करते हैं यानी कि एमबीसी कैटेगरी की। तो दोस्तों अगर आपके एमबीसी कैटेगरी में यानी कि एक सौ पचानवे से अगर दोस्तों आपके 200 के आसपास अगर नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आप को एक सेफ जोन में मान सकते हो, यानी कि आप कह सकते हो कि आपका सिलेक्शन बिल्कुल श्योर होने की प्रबल संभावनाएं बनी हुई हैं। इसके बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर बात करते हैं यानी कि एससी कैटेगरी की। तो दोस्तों एससी कैटेगरी में अगर दोस्तों आपके यानी कि 90 क्वेश्चन राइट हैं, यानी कि यदि आपके 180 के आसपास अगर नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आप को एक सेफ जोन में मान सकते हो, यानी कि एससी कैटेगरी से आपका श्योर सिलेक्शन होने की प्रबल संभावनाएं फिलहाल बनी हुई हैं। इसके बाद दोस्तों अब हम यहाँ पर बात करते हैं एसटी कैटेगरी की। तो दोस्तों एसटी कैटेगरी में अगर दोस्तों आपके यहाँ पर यानी कि 175 से और दोस्तों यहाँ पर 180 के आसपास अगर कटपिट कर बैठ रहे हैं तो दोस्तों आप अपने आप को एक सेफ जोन में मान सकते हैं। दोस्तों यही अब की बार Cut_off रहने वाली है। दोस्तों कुछ लोगों का कहना है कि अब की बार जो Cut_off है वो दोस्तों यहाँ पर 240 प्लस भी बताई जा रही है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इतने नंबर लाना यानी कि चैलेंजिंग टास्क है। पेपर का जो लेवल था वो इतना ईजी भी नहीं था। और सबसे बड़ी बात है कि दोस्तों इसमें वन थर्ड यानी कि एक बटा तीन जो नेगेटिव मार्किंग थी इसकी वजह से भी यहाँ पर इसका अच्छा खासा आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों एक बटा तीन नेगेटिव मार्किंग की वजह से बच्चे इसमें ज़्यादा अटैम्प्ट नहीं कर पाए और दोस्तों जिन्होंने भी यहाँ पर ज़्यादा अटैम्प्ट किया है तो दोस्तों वो उनका वहीं पर यानी कि कट पिट कर वही किसी का ज़्यादा खासा अच्छा स्कोर नहीं बैठ रहा है। दोस्तों कुछ ही बच्चे मान लो कि आपके यानी कि 100 या 200 बच्चों ही ऐसे हो सकते हैं दोस्तों जिनके ये नंबर यानी कि 240 के आसपास बैठ रहे हैं। लेकिन दोस्तों मोस्टली जिन यानी कि जिन भी कैंडिडेट से हमने बात की है तो दोस्तों उनके यहाँ पर दोस्तों 100 प्लस ही ज़्यादातर बच्चों के बैठ रहे हैं, जो कि दोस्तों यहाँ पर ओबीसी और दोस्तों जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट्स की। तो दोस्तों फीमेल कैंडिडेट्स की अगर बात करें तो दोस्तों फीमेल कैंडिडेट्स की जो Cut_off है वो दोस्तों यानी कि मेल कैंडिडेट से यानी कि पाँच अंक कम रहने की संभावना है। दोस्तों जो मैंने ये अंक बताए हैं उनमें आप यानी कि पाँच पाँच अंक प्रत्येक कैटेगरी में कम कर सकते हैं। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं एक्स सर्विसमैन की इसमें Cut_off कितने जाने की संभावना है। तो दोस्तों अगर यहाँ पर एक्स सर्विसमैन की बात करें तो दोस्तों जिन भी एक्स सर्विसमैन के यानी कि कट पिट कर यदि दोस्तों यहाँ पर 50 से और दोस्तों यहाँ पर अगर 55 क्वेश्चन तक अगर बैठ रहे हैं तो दोस्तों उनको यहाँ पर बिल्कुल सेफ जोन में माना जा सकता है।
तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से ही अब की बार ये जो Cut_off रहने वाली है। दोस्तों अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अब की बार इस भर्ती में यानी कि नॉर्मलाइजेशन आपको देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, और दोस्तों किस शिफ्ट को यानी कि जो स्टूडेंट हैं उनके अकॉर्डिंग किस तरह की माना जा रहा है, सबसे टफ शिफ्ट किसको बताया जा रहा है और दोस्तों सबसे इजी शिफ्ट किसको बताया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पर लगातार बच्चों द्वारा मांग उठाई जा रही है कि यहाँ पर दोस्तों नॉर्मलाइजेशन होना चाहिए। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यदि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होती है तो दोस्तों किस शिफ्ट को सर्वाधिक यानी कि आपको प्रभावित करेगी, सर्वाधिक नंबर किस शिफ्ट के बढ़ने वाले हैं और दोस्तों किस शिफ्ट में आपको सबसे कम यानी कि नंबर बढ़ते हुए देखने को नजर आएंगे। इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर अवगत कराएंगे। दोस्तों यहाँ पर कुछ बच्चों का कहना है कि सर अब की बार जो Cut_off है यानी कि चाहे वो जनरल हो या दोस्तों ओबीसी हो, किसी भी कैटेगरी की Cut_off यहाँ पर यानी कि 200 से प्लस नहीं जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इतनी कम भी इसकी Cut_off नहीं जाएगी, यानी कि जो हमने Cut_off बताई है बिल्कुल यानी कि संशोधित Cut_off है और दोस्तों लगभग इसी के आसपास ही आपको प्रत्येक कैटेगरी की Cut_off देखने को मिल सकती है।